नमस्कार मेरे साथियों, कैसे हैं दोस्तों आप सब? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी आने वाली विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, आप सभी के मेरे पास एक कमेंट बहुत ज़्यादा देखने को मिला था इंस्टाग्राम आईडी, कमेंट बॉक्स और हमारे टेलीग्राम चैनल पर। क्या सर जी, जो हमने थर्ड कट ऑफ लिस्ट में हमने एडमिशन लिया है, यहाँ पर सेकंड कट ऑफ है या फर्स्ट कट ऑफ है, जो भी कट ऑफ आपकी थर्ड कट ऑफ है, क्योंकि यहाँ पर एस में फोर्थ कट ऑफ तक आ चुकी है, समझ गए? तो आपके बहुत सारे रेगुलर में भी यही दिक्कत आ रही है, एस में भी और एन सी वेब में भी। मैं आप सभी को बता दूँ, आप सभी के कमेंट आ रहे हैं कि सर हमने अपने डॉक्यूमेंट्स लगा दिए हैं, अप्रूवल नहीं आया। कितनों के कमेंट आए कि सर हम पे अप्रूवल नहीं आया, और कितनों पे ऐसे कमेंट आए कि सर हमारा अप्रूवल हो गया है पर यहाँ पर अपडेट लिंक नहीं आया, अपना फीस लिंक नहीं आया और कुछ अपडेट ही नहीं दे रहा है DELHI UNIVERSITY. बिल्कुल मैं आप सभी की बात से सहमत हूँ और ये बात मैं जानता भी हूँ कि बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके ये प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि DELHI UNIVERSITY इस बार बहुत ज़्यादा दिक्कतें कर रहा है। देखिए, तीसरी कट ऑफ यहाँ पे रेगुलर की आनी थी और कितने ही कोर्स ऐसे हैं जिनकी सेकंड कट ऑफ तक नहीं आई है। मैं आप सभी को बता दूं, सेकंड कट ऑफ नहीं, बात करें M com M C A की, एम सी ए की नहीं आई और journalism of master of journalism का, इसमें भी देखिए मैं बात करूं second cut off third cut off नहीं आई है, तो काफ़ी डिले प्रोसेस चल रहा है और हो सकता है कि एस में भी थोड़ा सा डिले हो जाए, क्योंकि यहाँ पे कट ऑफ तो आ चुकी हैं, फोर्थ कट ऑफ तक आ चुकी है। यहाँ पर सबसे ऊपर इस समय जो कट ऑफ्स के देखा जाए तो एस चल रहा है, फोर्थ कट ऑफ लगी हुई है यहाँ पर। और बात करें रेगुलर में तो रेगुलर की थर्ड कट ऑफ और कितने कोर्सेज की आई और कितने ही कोर्स ऐसे हैं जिनकी सेकंड भी नहीं आई। तो मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुनना, काफ़ी डिले प्रोसेस चल रहा है। बात करें कि आपका जो अप्रूवल है कब तक आ सकता था, दो से तीन दिन के अंदर। दोस्तों मेरी जो बातें मैं बोल रहा हूँ वीडियो को पूरी वॉच जरूर करना, क्योंकि आने वाली अभी जितनी भी मैं बातें बोलूँगा इस वीडियो में ध्यानपूर्वक मेरी बातों को सुनना। कोई स्टूडेंट जो है यहाँ से वीडियो से हटे ना, क्योंकि आने वाली जो इन्फॉर्मेशन है वीडियो में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, अभी बता दूँ मैं आप सभी को। तो बिल्कुल देखिए, मैं आप सभी को बता दूँ, डॉक्यूमेंट्स अप्रूवल और फीस लिंक ये देखिए कितने दिनों में आया था। मैंने जब फर्स्ट सेमेस्टर में, जब फर्स्ट कट ऑफ में जिस स्टूडेंट का एडमिशन हुआ था केएमसी में, बात करें पॉलिटिकल साइंस में, तो वहाँ पे जब मैंने अपना सारा प्रोसेस करा था, जैसे मैंने खुद एक स्टूडेंट का करा था, तो जैसे मैंने करा उसके दो दिन बाद मुझे जो है फीस लिंक आ गया था, समझ गए। जैसे मैंने आज शाम को करा तो मुझे कल शाम तक या मॉर्निंग तक मुझे, मतलब परसों मॉर्निंग तक मुझे फीस लिंक आ गया था। तो कहने का मतलब ये है कि एक से दो दिन आपका लग रहा था फीस लिंक का और अप्रूवल तक का, समझ गए। तो दो दिन से दो से तीन दिन लग रहे थे अप्रूवल के लिए। बात करें कि अब का क्या प्रोसेस हो रहा है एस के लिए, तो एस में आपको मैं बता दूं, देखिए इन्होंने यहाँ पे एक नोटिस दिया था सभी के लिए, पांचों कोर्सेज के लिए, कि आपकी जो डेट है एक्सटेंड कर दी गई है पंद्रह दिसंबर तक, समझ गए। तो पंद्रह दिसंबर मतलब आज है, समझ गए, इतना तो आप जानते ही हैं पंद्रह दिसंबर है। और बच्चे की ये भी कमेंट थी कि भैया आज लास्ट डेट है और हमारा अगर फीस सबमिट नहीं हुई तो क्या हम हमारा एडमिशन जो कैंसिल हो जाएगा। कैंसिल नहीं होगा इतना मैं आप सभी को बोल दूँ, कैंसिल तो होना ही नहीं है, समझ गए। अगर आपने डॉक्यूमेंट्स लगा दिए हैं, सब कुछ सही है। और आपको मैं बता दूँ, देखिए कुछ भी अगर आपको डॉक्यूमेंट्स में लगता है कि हमारे एक माइंड में होती है कि हाँ यार कुछ कैंसिल ना कर दे DELHI UNIVERSITY, हमारे को कागज़ सब ठीक हैं कि नहीं ठीक हैं, बहुत ज़्यादा गर्ल्स को भी ऐसे लग रहा है, बॉयज़ को भी, तो अपना ईमेल आईडी अपनी चेक करते रहो अप टू डेट। मैं आपको बता दूँ, एक यही एक इसमें क्लियर कर सकते हो आप सभी कि एडमिशन कैंसिल तो नहीं हुआ। उसके लिए आप जो है अपनी email ID up to date चाहिए जो मतलब चेक करते रहो, क्योंकि एलएलबी में एक स्टूडेंट था जिसके डॉक्यूमेंट्स में कुछ दिक्कत आई थी, तो उसको जो है ईमेल करा गया था DELHI UNIVERSITY ने जीमेल पर, ईमेल करी है ना, ईमेल करी थी, तो वहीं पे उनको जो है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड बताया था कि आपकी दिक्कत है, इसको दोबारा से आप स्कैन करके लगाइए। तो वैसे ही अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में अगर कुछ दिक्कत होगी, वैसे आपकी दिक्कत में नहीं होगी, आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं आपको बता दूँ, क्योंकि एक आप ही नहीं है, जो भी ये बंदा वीडियो देख रहा है, चाहे बहन हो चाहे भाई हो, आप में दिक्कत नहीं है। बहुत मेरे पे कमेंट आए हैं, ये मतलब ये ना, ये ना अपने माइंड में रखिए कि एक मेरे में ही दिक्कत आ रही है, बाकी सबके अप्रूवल हो गए होंगे, सबके एडमिशन हो जाएँगे, हमारा नहीं हो पाएगा। तो बिल्कुल सभी में दिक्कत आई है, बात करें रेगुलर हो या एस हो या एन सी वेब हो, तो तीनों ही डिपार्टमेंट में एस के काफ़ी डिले प्रोसेस चल रहा है और चलता ही रहेगा, मैं इतना बता दूँ, क्योंकि सेकंड कट ऑफ नहीं आई इनकी, थर्ड कट ऑफ आई है तो कितने कोर्सेज की आई, कितनों की नहीं आई है, तो बहुत डिले प्रोसेस है। बाकी कुछ अपडेट आएगी तो मैं तुरंत आपको दे देता हूँ, जैसे कि आप सभी जानते ही हैं, चैनल पे नए हो चैनल को कर लो अभी से सब्सक्राइब, क्योंकि कुछ भी इन्फॉर्मेशन आएगी इन तीनों के रिगार्डिंग, एस रेगुलर और एन सी वेब के रिगार्डिंग आप सभी को मिलती रहेगी, समझ गए। तो काफ़ी डिले प्रोसेस है, मेरे पे बहुत कमेंट आए थे कि सर बताइए बताइए, अब जब मुझे कोई अपडेट मिले तभी तो मैं आपको आगे फॉरवर्ड करूँ, पर हाँ इतना मैं बता सकता हूँ एडमिशन किसी का कैंसिल नहीं होगा, इतना अपने माइंड से निकाल दो, समझ गए। बाकी ईमेल आईडी पे चेक करते रहना, और एस वाले तो मोबाइल मोबाइल जो भी आपने नंबर दिया वहाँ चेक करते रहो, क्योंकि रेगुलर का तो कोई ऐसा आया नहीं है, और रेगुलर के लिए तो ईमेल पे ही मैसेज कर रहे हैं वो, बाकी एस के लिए तो वो मैसेज में भी डाल देते हैं और ईमेल पर भी, समझ गए। बाकी एन सी वेब की सेकंड कट ऑफ आ गई है, जैसे कि आप सभी जानते ही हैं, और एस की फोर्थ कट ऑफ चल रही है, अपना चेक कर लीजिए, जिसका आ चुका है अपने डॉक्यूमेंट्स लगाइए, अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट दीजिए। बाकी वो जब तक अप्रूवल दें, दो दिन तीन दिन जब तक दें, आपको बस पेशेंस बना के रखना है, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि टाइम तो हर चीज़ में लग रहा है इस समय, और काफ़ी डिले प्रोसेस चल रहा है 2021 के एडमिशन के लिए, समझ गए। बाकी मैं बहुत जल्दी आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं, समझ गए, तो इंपॉर्टेंट बात करें एस की, तो उन सभी के लिए मैं फर्स्ट कट ऑफ के जो हमारे एडमिशन हुए हैं उन सभी के लिए जो है आपका सिलेबस क्या है फर्स्ट सेमेस्टर का, सभी कोर्सेज़ के लिए, history, political science, Sanskrit, M com और हमारे जितने भी हैं, समझे, इन सभी के लिए पांच सब्जेक्ट जो हैं एस के, उन सभी के लिए मैं बहुत जल्द फर्स्ट कट ऑफ, मतलब हमारा जो फर्स्ट सेमेस्टर का जितना भी सिलेबस है वो जल्दी लेने लेके आपके लिए सामने लाने वाला हूँ, तो उससे आप तैयारी अपनी करते रहें। बाकी कुछ भी इन्फॉर्मेशन आएगी इन सभी के रिगार्डिंग आप सभी को मिलती रहेगी। बात करें रेगुलर की, तो रेगुलर में भी काफ़ी थोड़ा डिले है। एमसी की जैसे मैं बता दूँ, सेकंड कट ऑफ आनी थी, सेकंड नहीं आई, थर्ड वाली जो मतलब उनका साइड है, थर्ड में उन्होंने क्या करा, फर्स्ट की कट ऑफ ही उसमें उठा के डाल दी, तो यार ये गलत करा इन्होंने, समझ गए। तो दिल्ली विश्वविद्यालय बहुत मतलब इस समय जो है मैं बता दूँ काफ़ी डिले प्रोसेस कर रहा है। बात करें कि आप सभी बोल रहे थे माइग्रेशन के लिए, तो माइग्रेशन देखिए मेरे साथियों मैं बता दूँ लास्ट ईयर प्रोसेस क्या हुआ था और इस साल भी मैं पूरा कंफर्म बताता हूँ आप सभी को, जो भी बातें बताता हूँ।
माइग्रेशन की ज़रूरत उनको है जो दिल्ली विश्वविद्यालय के नहीं है, जो अदर स्टेट से आए हैं उन सभी को माइग्रेशन ज़रूरी है और माइग्रेशन लगाना भी ज़रूरी है। बात करें कि आप सभी बोलते हैं कि जो डॉक्यूमेंट्स हमने लगाए हैं इनकी ऑफलाइन कब चेकिंग होगी, या बोलते हैं कि हमने अंडरटेकिंग लगाई है कब चेक होगा। तो देखिए, अगर आपके डॉक्यूमेंट सारे ठीक हैं तो उसके लिए आपको ऑफलाइन नहीं दिखाना पड़ेगा, क्योंकि आज की डेट में आपको मैं बता दूं, जो लास्ट ईयर एडमिशन हुए थे, समझ गए, तो उसमें अभी तक किसी भी स्टूडेंट ने अपने हार्ड कॉपी नहीं दिखाई है। इतना मान लो आप सभी, जो भी आपकी लगी हुई है सॉफ्ट कॉपी अपने डॉक्यूमेंट और पोर्टल में, आपके STUDENT PORTAL में, वो चेक हुई है। उसके बाद कुछ ऑफलाइन उन्होंने चेक ही नहीं किया। बाकी कुछ ऐसा समय ही नहीं आया कि ऑफलाइन कॉलेज जाएँ, वहाँ जाके चेकिंग हो। थोड़ी बहुत मतलब थोड़ा बहुत समय हुआ तो स्कॉलरशिप के फॉर्म फॉर्म हो गए, ये सब हो गया, एडमिट कार्ड हो गए, ये सब चेक हुई है। बाकी ऑफलाइन नहीं चेक हुए अभी तक डॉक्यूमेंट्स। बाकी आने वाले समय पे जैसे भी होंगे तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, समझ गए। तो और कोई अपडेट होगी अपने किसी भी डिपार्टमेंट के, S U L, N C web और अपने रेगुलर के, तो आप सभी को मैं दूंगा। और हाँ, बहुत जल्द आप सभी बोल रहे थे कि क्या भैया फोर्थ कट ऑफ लिस्ट आएगी, मेरे पे बहुत कमेंट आए थे एम ए हिंदी के, बाकी बात करें हिस्ट्री के, पॉलिटिकल के, कि भैया फोर्थ कट ऑफ लिस्ट आती है कि नहीं आती। फोर्थ कट ऑफ लिस्ट आती है और मैंने आप सभी को पहले ही बताया था फोर्थ कट ऑफ लिस्ट आती है। एल एल बी की बात करें, सेकंड कट ऑफ आ गई है। बात करें third cut off list L L B की, तो एल एल बी की भी थर्ड कट ऑफ लिस्ट आएगी। तो अब बात ये चल रही है कि मतलब फोर्थ कट ऑफ लिस्ट देंगे तो क्या उसकी सीट बची है कि नहीं बची है। देखिए, सीट कन्फर्मली है, सीट बचेगी, इतना मैं बता दूँ आप सभी को, क्योंकि काफ़ी बच्चे कटने वाले हैं समय, उनको लगेगा यार एडमिशन हो नहीं रहा तो हम कहीं और एडमिशन ले लें, अच्छे अच्छे के नाम आ जाते हैं, फिर उसके बाद वो कट लेते हैं, समझ गए। तो आप सभी को केवल पेशेंस बनाना है और अपना देखना है कि हाँ मतलब यार एक दो कट ऑफ से, मतलब एक दो नंबर से रह रहे हो आप सभी, तो उसके लिए भागना मत, बस DELHI UNIVERSITY आपको मिल जाएगी। तो दो तीन चार नंबर पाँच नंबर कम है तो यार रुक जाओ, आराम से मिल जाएगा। बहुत बच्चे कटने वाले हैं क्योंकि बी एच यू के भी इस समय जो है एडमिशन चल रहे हैं, वो काफ़ी बी एच यू में भी बहुत दिक्कतें आ रही हैं। मैं आप सभी को बता दूं, जो भी बी एच यू का स्टूडेंट इस समय वीडियो देख रहा है तो फॉर्म जो है रिजेक्ट भी हो रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स भी रिजेक्ट हो रहे हैं, तो अच्छे से यार करना जो भी है। बाकी बी एच यू की तो मुझे थोड़ा कम इन्फॉर्मेशन है, पर जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आप सभी को मैं देता रहता हूँ। पर दिल्ली विश्वविद्यालय की छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी इन्फॉर्मेशन मैं रखता हूँ और आप सभी को प्रोवाइड भी कराता हूँ, समझ गए। तो ये सभी इसमें दिक्कतें आ रही हैं। बाकी कुछ भी होगा तो मैं आप सभी को यार बताता रहूँगा। बाकी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को एक लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने से अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए, जो भी उनको लग रहा हो कि हमारा एडमिशन ना कैंसिल हो जाए। आज है हमारी पंद्रह तारीख एस के लिए और डॉक्यूमेंट्स हमारे जो है अप्रूवल नहीं हुए, फीस लिंक नहीं हुआ है, तो वो सभी इन्फॉर्मेशन समझ गए। तो आज इसकी वीडियो हम यहीं पे एंड करेंगे। जय हिंद, जय भारत।